यूज एटी इंडिया के दौरान एक समुदाय के लोगों ने पत्थर बाजी भी की थी लेकिन अब तस्वीर आपके टीवी स्क्रीन पर महराश्र के मीरा रोट से सामने आई है बुल्डोजर यहाँ पर मंगवाए गये है और उसके बाद आप देखें कैसे ध्वस्त कर दिया गया है जो भी अवैद निर्मार यहाँ पर बीच में दिखाई दे रहे थे मीरा रोट में रविवार की रात को जैशिराम के जंडे लगी गाडियों में तोड़ पोड की गई थी और उसके बाद सुमवार को जब चुबा यात्रा निकाली जा रही थी तो उस दोरान भी एक समुदाय की लोगों ने पत्थर बाजी की थी और जिसके बाद ये अवैद निर्मार तोड़ा जा रहा है इसक्लूजव तस्वीरे न्यूज जेट इन इंडिया पर इस वक्त आप देख रहे हैं आपको ये भी बता दे कि शिंदे सरकार पूरी तरीके से अक्षन में है अलग-अलग जगहों से जो तस्वीरे सामने आई है वहाँ पर लोगों को गिरफतार भी किया गया है दो तस्वीरे आपके टीवी स्क्रीन पर ये दो तस्वीरे देखें एक कि झनवरी 2024 की है वहीं दूसी तस्वीर आज की है एक क्यिस जनवरी 2024 की तस्वीरे आप देख रहे है जब कि राम ला म के जढ़े लगी गाड़ी में उस दॉरान भी एक समुदाय विशेज के लोगों ने शोभा यात्रा में धखल डालने की कोईश की उसके बाद ये बुल्डोजर आक्शन आप इस वक्त मीरा रोड हैदर शॉक पर देख पा रहे हैं जहां पर इलीकल जो कंस्रॉक्शन था उसे द्वास किया जा रहा है मीरा रोड की तस्वीरे एक्स्क्लूजिवली आपके टीवी स्क्रीन पर है इससे पहले जो CCTV भी हमने आपको दिखाए है वो उसी वक्त का था जब उपद्रवी यहां पर तोड़ खोर करते हुए दिखाई दे रहे थे लेकिन उसके बाद रिजल्ट आपके इस वक्त सामने है आपको ये भी बता दे कि इस पूरे इलाके में सुरक्षा को भी उसके बाद बढ़ाया गया एक बार फिर से दो तस्वीरे आपके टीवी स्क्रीन पर आपको दिखा रहे हैं 21 जनवरी 2024 एसी CCTV के आधार पर कई ऐसे लोग भी है जिनकी गिरफतारी भी हो चुकी है दिवाकर हमारे साथ जुड़ गया है दिवाकर आपसी सोहाट किसी भी तरीके से ना मिटे ना उसमें खलल पड़े इसको लेकर शिंदे सरकास्टिक दिखाई दे रही है देखे जाहिर तर पर जिस तरह की घटना रभीवार की रात को और फिर सोमवार की साम को सामने आई थी उसको देखते विए पुलिस पर भी सवाल कड़े हो रहे थे क्या कि आधिर पुलिस ने दगड़े बंदोबस क्यों नहीं किये थे और जब इस तरह की घटना होई तो उसमें एक्षन क्यों नहीं लिया गया हिंदू शंगठन लगातार आकरामक दिख रहे थे जिसके चलते देविट फंडविस का जो बयान सामने आया था कल जो भी दोसी होंगे उनके खिलाब कड़ी कारवाई की जाएगी जो अवैद निर्माड होगा उसको तोड़ा जाए बान अगर पालकार के अधिकारी एक एक अवैद निर्माड को ड़ाने में इस वक जुटे हुए हैं जो जानकारी मिल रही है महानगर पालिका के अधिकारी ये बता रहे हैं कि काफी बड़ी संख्या में यह अब निर्माड किया गया था क्योंकि मीरा रोड के नया नगर इलाखे का है अधर चौक का इलाका है और यहीं पर अभीवार की राद को उन गाड़ियों में तोड़ इसके बाद जिसके सरकार ने एक्षन लिया और ताप कोर पर माराश के मुख्रमंतरी एकसे नगर इसके पर यह जानने का राधार के अधर के अधर निर्माड है और इसी को अब एक एक करके जो मानगर पालिका का बुलडो जे दिवाकर आप बने रहेगा हमारे साथ लेकिन exclusive तस्वेर है न्यूज़ेट इंडिया पर इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं पैरा मिलिटरी फोर्स दिखाई दे रहे हैं रैपिड एक्षन फोर्स दिखाई दे रहे हैं और इस दौरान मामला कहीं बिगडे ना, किसी तरीके से situation खराब नहों, सिर्थी बिगडे ना, इसके मत दे नजर, वहाँ पर इन तमाम टुकडियों को तैनात किया गया है, लेकिन इस वक्त demolition का काम लगातार जारी है, destruction जिस तरीके से की जई है, वहाँ पर illegal construction हुआ है, उसे द्वस करने की कोशिश लगातार जारी है, हाला कि अभी तक ये बात साफ नहीं हो पाई है, कि क्या जो सभी miscreants थे वहाँ पे, जो सभी उपद्रवी थे, वो इस वक्त identify कर लिए गये हैं, या नहीं कर लिए गये हैं, लेकिन demolition का काम लगातार जारी है, ये exclusive तस्वीरे, अ सब कुछ किया गया, 13 लोगों की इस से पहले गिरफकारी की भी खबर मिल रही है, इसको लेकर कोई अपडेट आपके पास? महाराज के मुक्मंत्री एक लाज सिंदे तक पहुची, तो जाहिर तोर पर उनके लिए ये strict action था, उन लेना बहुत जरूरी था, और जो आरोपी 13 पकड़े गये हैं, उनहीं के आभी तक जो ठीकाने जहां पर अब निर्मारी किया गया है, उस पर कारवाई हो रही है, अला की को आइडेंटिफाई करने की जो कोशिस है, वो पुलिस के द्वारा की जा रही है, लेकिन फिरहाज 13 आरोपियों को अब तक पुलिस ने गरप्तार किया है, और उनहीं 13 आरोपियों की जो अबैन निर्मार है, जिस पर इस वक्त महानगर पालिका का बुल्डोजत चल रह और उसके बाद ये एक्शन हमें मिल रहा है, एक बात तो साफ है कि धर्म के नाम पर किसी भी तरह की आराजक्ता फैलाने की जो इंडिपेंडनेंस लिबर्टी, तमाम आराजक्ता तो लेते थे वो लिबर्टी नहीं दी जाएगी, ये सीधा-सीधा मैसेज है, शिंदे शलक है और यहां पर मैं गहूंगे कि जो बिसे समुदा है, उसकी आबादी काफी जादा है, और जुलविवार की रात को घटना हुई थी, जो गाड़ियां वहाँ पर खड़ी थी, उन पर सिर्राम नाम के जंडे लगे हुए थे, और उन ही गाड़ियों में, क्योंकि पुलिस क साम को घटना सामने आई, जिसना से पत्थर बाजी की गई सुबा यात्रा पर, उस पर लेकर साब तर पुलिस पर सवाल भी थे, लेकिन पुलिस ने उस मामले में अब तक किसी को गिरपतार नहीं किया, जो सुबा की घटनार अभिवार को हुई थी, उसमें गिरपतारी हु ठीके दिवाकर आप नजर बना के रखेगा, फिलाल बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए झाल झाल